लगन और राशि जिंदगी में बहुत प्रभाव देती हैं। जन्म पत्री के अनुसार दर्शकों, दोनों मिलकर ही हमारे व्यक्तित्व पर अच्छे और बुरे सभी प्रभाव डालती हैं। आज बात करेंगे कि अगर आपका कर्क लगन है और सिंह राशि है तो क्या असर पड़ेगा आपकी ज़िंदगी में और कौन से क्षेत्र हैं जिन पर सबसे ज़्यादा प्रभाव डालेंगे ये दोनों मिलकर। आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा दर्शकों, आपको हमारे चैनल पर ऐसी बहुत सी वैरायटी और कॉम्बिनेशन की वीडियो मिलने वाली है। आइए शुरू करते हैं। मैं astrologer Shailesh Jain आपका अपने चैनल पर स्वागत करता हूं। दर्शकों, अगर आपका कर्क लगन है तो जो सिंह राशि है वो कहाँ पड़ी? आपके दूसरे भाव के अंदर। और अगर वहाँ चंद्रमा बैठे हैं तभी तो आपकी जन्म राशि क्या हो गई? सिंह राशि हो गई। इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि आपके कर्क लगन का स्वामी दूसरे भाव में चला गया और यहाँ दूसरा भाव है सिंह, तो इसीलिए आपका कर्क लगन हुआ और सिंह राशि हुई। दोनों मिलकर एक मिक्सचर बड़ा विचित्र सा बनाते हैं। देखिए ना, कर्क लगन होने के कारण आप जब किसी चीज़ में अपना मन लगाते हैं तो फिर बहुत गहराई तक उतर जाते हैं। कभी-कभी तो इतना ज़्यादा डीपली उस चीज़ को करने की कोशिश करते हैं कि अगर नहीं हो पाए ना तो खुद को भी बहुत परेशान कर लेते हैं। पर अगर सिर्फ कर्क लगन होता तो ये परेशानी का स्तर बहुत ऊपर तक चले जाता, पर क्योंकि सिंह राशि है तो आपको थोड़ा सा रोक लेगी। क्या रोक लेगी? वो इस तरह से रोक लेगी कि आपको थोड़ा सा डिप्रेस नहीं होने देगी, जिसे हम कहते हैं सेल्फ मोटिवेट होना। तो इसलिए कर्क लगन के साथ जब सिंह राशि मिलती है ना, तो आपको पल पल पर होने वाली दिक्कतों में सेल्फ मोटिवेशन सिखा देती है। आपकी पर्सनैलिटी में कुछ ऐसा विचार आ जाता है कि जो हो गया उसे भूल जाते हैं, अब आगे बढ़ते हैं। यानी ऐसा व्यक्ति जो होता है वो खुद का भार तो उठा के ही चलता है, साथ में अपने साथ चलने वालों की भी जिम्मेदारियां ले लेता है। क्यों ना ले दर्शकों, क्योंकि कर्क लगन है और सिंह राशि है। इसका मतलब आपको ग्रुप बनाना बड़ा अच्छा लगता है, सामाजिक प्रक्रिया में रहना बड़ा अच्छा लगता है, अलग थलग जाके रहना थोड़ा कम पसंद है। सिर्फ कर्क लगन होता तो शायद थोड़े समय अकेले रह भी लेते, क्योंकि कर्क लगन और सिंह राशि है, इसी कारणवश लोगों के बीच में रहेंगे। अरे भाई, अपनी जो काबिलियत है अगर वो किसी को दिखाई ही नहीं तो उस काबिलियत का फायदा क्या? ऐसा विचार आता है जब कर्क लगन और सिंह राशि होते हैं। इसीलिए ग्रुप बनाते हो, उस ग्रुप में रहते हो, उस ग्रुप की क्वालिटीज़ को सीखते हो और अपनी क्वालिटीज़ उन्हें सिखाते हो। इसका फ़ायदा क्या होता है?
ये आपके पर्सनल और प्रोफेशनल दोनों लाइफ पर बहुत इम्पैक्ट डालता है, क्योंकि दर्शकों आपकी जो पर्सनल लाइफ है ना, कभी-कभी वही प्रोफेशनल लाइफ बना देते हैं कर्क लगन और सिंह राशि। ऐसा इसलिए कह रहा हूं क्योंकि जब आप लोगों से जुड़ते हैं तो आपको खुद नहीं पता होता कि आप कब अपने करियर को चेंज कर लेंगे। इवन अगर आप एक ही करियर को करते भी आ रहे हैं ना, तो उसी के अंदर थोड़े से परिवर्तन ले आएंगे। ऐसा इसलिए कह रहा हूं क्योंकि सिंह राशि कर्क लगन के साथ मिलके अपनी परिवर्तनशीलता को बड़े प्यार से निभा लेती है। अक्सर सिंह राशि वाले कभी-कभी चीज़ों को मैनेज करते हुए एग्रेसिव हो जाते हैं, थोड़ा बहुत गुस्सा तो आ ही जाएगा ना भाई, सिंह हो। लेकिन जब कर्क की शांति आती है ना, तो इसका मतलब क्या रहा? कर्क मतलब जल, और दूसरे शब्दों में भी इसका मतलब है, बताता हूं, पहले ये समझिए कि कहीं ना कहीं ये जो शांति आती है तो वो गुस्से को ठंडा कर देती है। एक पल के लिए तो मन करता है सामने वाले को सब बोल दें, सब कह दें, सब बता दें, इसको सबक सिखा के रहें अभी, लेकिन दोनों मिलकर यानी कर्क लगन और सिंह राशि मिलकर आपको थोड़ा सा शांत कर देते हैं। इसलिए अपशब्द बोलने से पहले आप रुक जाते हैं, आप कहते हैं क्या फ़ायदा, चलो छोड़ देते हैं। तो ये जो क्वालिटी होती है ना, ये आपको खुद भी नुकसान नहीं देती और आपको सोशल यानी पर्सनल यानी प्रोफेशनली बहुत फ़ायदा देती है। इसी कारण दर्शकों, इस कॉम्बिनेशन में मैंने अक्सर एक बात देखी है कि आप डेफिनेटली किसी हाई पोजीशन तक अपनी लाइफ में पहुंचते हैं। आप चाहे अपने व्यवसाय में हो, नौकरी में हो, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट में हो, किसी तरह का कोई प्रैक्टिस करते हो, हाई लेवल तक पहुंचना श्योर शॉट बना देता है ये कॉम्बिनेशन। उसका एक और कारण भी है, आप वो सामाजिक प्रक्रिया भी सीख लेते हैं जो एक तरीके से लोगों को परेशानी के समय और परेशान कर देते हैं। इसको ऐसे कहिए कि आप खुद एक ट्रबल शूटर बन जाते हैं, यानी परेशानियों को कैसे मैनेज करना है, कैसे किसी परेशानी को क्रैक डाउन करके आगे बढ़ना है, ये कर्क लगन और सिंह राशि आपको सिखा देती है। इसीलिए मैंने शुरुआत में ही बोला था, पल पल मुश्किलों का सामना करना आपको आ जाता है। तो जब आपके व्यक्तित्व में ही ये क्वालिटी आ गई तो टेंशन क्या। लेकिन क्या सही में कोई भी टेंशन नहीं है? कुछ बुरा नहीं करेंगे क्या? ये करते हैं दर्शकों, थोड़ा बहुत बुराई कर भी देते हैं। कहाँ पर? आपकी पर्सनल लाइफ के अंदर, खासकर आपके प्रेम संबंधों में कर्क लगन और सिंह राशि थोड़ी सी परेशानी कर देते हैं। आपका होने वाला जीवन साथी या आपका जीवन साथी या आपका प्रेमी थोड़ा सा जल्दी आपको समझ नहीं पाता, क्योंकि आप विभिन्नताओं से भरे हुए हैं। कभी कैसा बिहेवियर करते हैं, कभी कैसा बिहेवियर करते हैं, दूसरों के लिए अपनी चीज़ें छोड़कर भाग जाते हैं, काम बीच में छोड़ देते हैं अगर दूसरों का काम आ जाए तो। इस कारणवश जीवन साथी या आपको प्यार करने वाला व्यक्ति परेशान हो जाता है। इवन कभी-कभी तो उनको ये भी महसूस देता है कि आप उन्हें इग्नोर कर रहे हैं। तो जिनके अपने प्रेमी का या फिर अपने जीवन साथी का कर्क लगन और सिंह राशि है ना, अब मैं उनसे एक बात कहूँगा। दर्शकों, आप ऐसा मत समझो कि वो आपको इग्नोर कर रहे हैं। वो आपको इग्नोर बिल्कुल नहीं कर रहे हैं, पर क्या करें, उनको ना सामाजिक प्रतिष्ठा की बड़ी इच्छा रहती है। उस सामाजिक प्रतिष्ठा के लिए उनका कहीं ना कहीं कोई ब्रेक लगता ही नहीं है, तुरंत सब कुछ करने का मन करता है। तो आप थोड़ा उन्हें गलत मत समझिए, वो सामाजिक प्राणी हैं, मानता हूँ पारिवारिक भी हैं, पर सामाजिक अधिक हैं। तो अगर आपकी बात मेरी समझ में आई है ना, तो कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। और जो खुद देख रहे हैं कर्क लगन और सिंह राशि वाले, वो भी बता दीजिएगा कमेंट बॉक्स में कि आप कितने सामाजिक हैं। अच्छा, इसी कॉम्बिनेशन में एक और बात बताता हूँ दर्शकों, वो ये है कि आपको एक चीज़ के प्रति बहुत सावधान रहना है। जैसा कि मैंने आपसे बताया कि आप सबको साथ लेके चलते हैं, पूरे समाज का भला करना चाहते हैं, लेकिन कभी-कभी अपने बहुत करीबी व्यक्ति पर ही नज़र नहीं रखते हैं। आपको अच्छा खासा फाइनेंशियल लॉस दे देगा आपका करीबी व्यक्ति, और वो करीबी सही में फैमिली से ही निकल कर आएगा। तो ज़रा नज़र रख लीजिए, जिनको आप अपने काम धंधे में इन्वॉल्व करते रहते हैं उनको भी, यानी उन पर भी, साथ में जिनको आप अपनी रेफरेंस से जॉब दिलवाते हैं उन पर भी नज़र रखिए, क्योंकि दर्शकों हेल्प करो पर इतनी ज़्यादा नहीं कि दिक्कतें आपको ही आ जाएं। तो कर्क लगन और सिंह राशि वालों थोड़ा सचेत रहना। भलाई करने में बुराई नहीं है, लेकिन भलाई करते हुए आंखें बंद कर लो, ये बहुत बड़ी बुराई है और ये आपकी बहुत बड़ी कमी भी है। तो अगर इसके प्रति आप सचेत रहते हैं ना, तो जैसा कि मैंने आपसे कहा कि आपके पर्सनल और प्रोफेशनल दोनों ग्रोथ आउटस्टैंडिंग होंगी, क्योंकि दोनों ही चीज़ें बड़ी कमाल की हैं, कर्क लगन और सिंह राशि। अच्छा, यहाँ पर एक बड़ी विपरीत बात बताता हूँ दर्शकों, और फिर वाणी को विराम दूंगा। ये कॉम्बिनेशन आपको अध्यात्म की तरफ सबसे ज़्यादा धकेलता है। इसी कारणवश आप अध्यात्म में भी रुचि रखते हैं, यानी प्रैक्टिकल लाइफ में ज़िंदगी को बिताते हुए अध्यात्म को कैसे संतुलित बना के रखना है, सही में कोई आपसे सीखे। तो मैं यही कहूँगा कि अगर कभी-कभी संतुलन बिगड़ रहा है ना, तो चिंतित ना हो, अंततः आप सामाजिक और आध्यात्मिक दोनों जीवन का सुख भोगेंगे ही भोगेंगे। तो जिनके साथ ऐसा हो रहा है जो मैंने वीडियो में बताया है, तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा दर्शकों। साथ ही अगर आप कोई अपने करीबी व्यक्ति के लिए देखना चाहते हैं कि उनका तो कोई और कॉम्बिनेशन है, तो क्या करें, हमारी प्लेलिस्ट पे आइए ना, आपको पता लगेगा कि लगन और राशि की मिलाकर एक प्लेलिस्ट है।
एक प्लेलिस्ट लगन की बिल्कुल अलग है और ऐसे ही एक प्लेलिस्ट है जिसमें सिर्फ राशियों की विस्तृत जानकारी दी हुई है। तो तीनों प्लेलिस्ट अलग-अलग हैं। सभी के लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए जाएंगे। आप जा सकते हैं अपनी वीडियो देखने के लिए भी और अपनों के भी। और पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना दर्शकों। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन का बजाने का फ़ायदा क्या है, हम हमेशा आपके साथ बने रहेंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।